Welcome back to all of you. एक बार फिर स्वागत है आपका अपने AD Chemical Point पर। AD Chemical Point पर जैसा कि आप जान रहे हो Drying की टॉपिक चल रही है, ठीक है। हमने जाना Drying क्या होता है, Drying के टाइप्स देखा, Drying के ब्रीफली डिस्कस किया और उस डिस्कस में हमने ये भी देखा कि कितने सारे इक्विपमेंट हमें पढ़ने हैं, जिसमें मैंने कुछ इक्विपमेंट जो Drying के हैं वो कवर भी कर लिए। जैसे कि अगर आप नए हो तो बता दें, Drying में हमने क्या कवर किया, Tray Dryer क्या होता है, वैक्यूम Tray Dryer क्या होता है, Spin Flash Dryer क्या होता है, ये भी हमने देखा। उसके बाद हमने पढ़ा आरवीडी रोटरी वैक्यूम ड्रायर क्या पढ़ा, उसी में हमने इस वीडियो में ही देखा आरवीपीडी रोटरी वैक्यूम पैडल ड्रायर, ठीक है। ये सारे ड्रायर के इक्विपमेंट हमने पढ़ चुके हैं। ये चीज़ें मैं आपको इसलिए बता रहा हूं, अगर आप Drying की चीज़ें खोज रहे हो, अगर आप Drying इक्विपमेंट के बारे में कुछ जानना चाहते हो, हो सकता है आप नए हमसे जुड़ रहे हो, तो आपके लिए ये प्लेटफॉर्म जिस पे आप आए हो और वो हो सकती चीज़ें आप इस वीडियो पे पड़ी हो तो आप जाके देख सकते हो। आज का जो सफ़र है, आज जो हमारी गाड़ी चली है Drying को लेके और आज जिस स्टेशन पे आके रुकी है उस स्टेशन का नाम है Spray Dryer. क्या है? Spray Dryer. तो चलिए शुरू करते हैं। Spray Dryer क्या होता है, जैसा कि आपको पता ही है, अगर आप पुराने हैं तो जानते ही होंगे, अगर नए हैं तो मेरा नाम आयुष मणि त्रिपाठी है, ठीक है। Spray Dryer, इसको शॉर्ट फॉर्म में कहीं कहीं आपको SPD भी बोला जाता है, ठीक है। तो आपको ये चीज़ें ध्यान रखनी है, कहीं आपको कंफ्यूज नहीं होना है कि आपको क्या पूछ दिया गया है, ठीक है। तो ये चीज़ें आपको याद रखनी है। Spray Dryer क्या होता है, जैसा कि आप नाम से ही मालूम चल रहा है, Spray Dryer, ड्रायर तो आप जानते हो कोई चीज़ को Drying करने का काम है, और स्प्रे द्वारा मतलब कुछ तो कुछ ऐसा हो रहा होगा इस एप्लीकेशन में, इस इक्विपमेंट में जो स्प्रे हो रहा होगा। स्प्रे मतलब छिड़काव किया जा रहा होगा। अब एक अब मैं आपको एज ए बिगनर मान के ये चीज़ें समझ के चल रहा हूँ, ठीक है। हो सकता है आप इसके बारे में बहुत कुछ जान रहे होंगे, हो सकता है कुछ ना जान रहे हो, तो चलिए चर्चा करते हैं। Spray Dryer मतलब ऐसा ड्रायर जिसमें कुछ Drying जो हो रही है वो स्प्रे के थ्रू हो रही है, ठीक है। क्लियर है, नाम से मालूम क्लियर हो गया, ठीक है। एक बात याद रखिएगा, अक्सर आदमी, मतलब मैं अपनी चीज़ें मान के चल रहा हूँ, कंफ्यूज जहाँ होता हूँ, Spin Flash Dryer अलग है, Spray Dryer अलग है, ठीक है। ये दोनों अलग अलग चीज़ें हैं, तो ये चीज़ें आप हमेशा क्लियर रखिएगा, ठीक है। अभी चलते हैं Spray Dryer क्या होता है, इसके ओवरऑल आप देख लें तो यह एक Spray Dryer का फिगर है जो मैंने अपने पूरी कोशिश से बनाया हूँ। हो सकता है कुछ इसमें छूटे हो तो देख लीजिएगा, फिर भी अगर कुछ आपको लगता हो कि ये चीज़ें छूट गया हो तो जरूर बताइएगा। Spray Dryer का ये फिगर है, जैसा कि आपको दिखाया गया है फिगर स्क्रीन पे। इसके सबसे पहले हम बात करें कि प्रिंसिपल, Spray Dryer किस प्रिंसिपल पे काम करता है, किस प्रिंसिपल पे काम करता है। तो Spray Dryer आपका जो प्रिंसिपल है, चार चीजें हम कवर करेंगे, principle, construction and working, application और Advantage और डिसएडवांटेज। तो Spray Dryer, जैसे कि मैं प्रिंसिपल की बात कर रहा हूं कि आप जानते हो हर एक इक्विपमेंट का प्रिंसिपल होता है, मतलब प्रिंसिपल का मतलब अगर पूछे क्या होता है, जिसकी वजह से वो चीजें हो रही हों, जिस चीज की चीज की वजह से वह काम हो रहा हो वह उस इक्विपमेंट का प्रिंसिपल कहलाता है। तो Spray Dryer में ऐसा कौन सा इक्विपमेंट है जिसकी वजह से यहाँ पे Drying हो रहा है, तो वो आपका है Atomizer। क्या है? Atomizer। ये Atomizer क्या होता है? एक मैं अगर आपको अलग फिगर दूं तो एक सॉफ्ट की तरह होता है, ठीक है। इसमें कुछ ऐसे सर्कल्स बने होते हैं और इसमें नंबर्स ऑफ होल्स होते हैं, ठीक है, और ये सॉफ्ट लगा होता है और यह क्या होता है, रोटेट करता है, रोटेट करता है और इसमें आपका फीड आता है। क्या आता है? फीड आता है। और यही जब आपका राउंड करता है, जैसा कि मैं यहाँ पे दिखाया हूँ Atomizer, देखिए ये होता है, और ये जो फीड होगा आपका इसी फीड के Atomizer में जाएगा और इसमें नंबर्स ऑफ होल्स होंगे और ये अंदर आपका एक प्रकार रोटेशन करेगा। क्या करेगा? अंदर रोटेशन करेगा और उस रोटेशन की वजह से इसमें क्या होंगे, जो फीड होंगे वह चारों ओर सर्कुलेट होंगे। आई बात समझ में? अब चूंकि यह रोटेट कर रहा है तो एक प्रकार का इसके अंदर क्या होगा, सेंट्रीफ्यूगल मोशन आपको देखने को मिलेगा। क्लियर है? Spray Dryer का प्रिंसिपल क्या है? Spray Dryer का प्रिंसिपल एक प्रकार का Atomizer के प्रिंसिपल पे वर्क करता है, कहीं कहीं ऑटोमाइजेशन भी बोला जाएगा। तो बात क्लियर है, क्लियर है, ठीक है। अब ये मैंने जो बनाया Spray Dryer, ठीक है, ये आपको मैं यहाँ पे लिख दूं क्योंकि Spray Dryer तो पूरा इक्विपमेंट हो गया। ये एक प्रकार का आपका चैम्बर है। क्या है? चैम्बर है, ठीक है, जिस चैम्बर में हमारा मटेरियल आ रहा है, ठीक है। तो Spray Dryer का प्रिंसिपल क्या है? Spray Dryer एक प्रकार ऑटोमाइजेशन के प्रिंसिपल पे काम करता है। यह क्यों काम करता है? क्योंकि इसके ही थ्रू हम फीड मटेरियल को इस चैम्बर में डालते हैं, ठीक है। अब Construction & Working की बात कर लें, सारे इक्विपमेंट की बात करें, सबसे पहले शुरू कहां से होता है? सबसे पहले हमारा जो भी पंप होगा वह पंप कैसा होगा? वह पंप पॉजिटिव डिस्प्लेसमेंट पंप के अंतर्गत आता है। अब ये पॉजिटिव डिस्प्लेसमेंट पंप क्या होता है, इसकी ब्रीफली हमने चर्चा की, अगर आपको जरूरत होगी तो डिस्क्रिप्शन में मैं उसका लिंक दे दूंगा, ठीक है। ये आपका पंप होता है, ठीक है। अब चूंकि पंप ये जो फिगर बना है वो तो सेंट्रीफ्यूगल पंप का बना है, ठीक है, लेकिन आपका जो इसके अंदर पंप होगा वो क्या होगा? स्क्रू पंप होगा। कौन सा पंप होगा? स्क्रू पंप होगा, ठीक है। डिजायर्ड के ऊपर आपके ऊपर डिपेंड करता है। मैंने बोला पॉजिटिव डिस्प्लेसमेंट क्योंकि यह जो आपका Spray Dryer है, क्यों मैं बोल रहा हूं पॉजिटिव डिस्प्लेसमेंट, क्योंकि इस Spray Dryer की जो डिजाइनिंग होती है वो काफ़ी हाइट पे होती है और आप जानते हो हाई हेड के लिए पॉजिटिव डिस्प्लेसमेंट पंप की ओर हम मूव करते हैं, ठीक है, इसलिए मैं ऐसा बोल रहा हूं, ठीक है, ओके। अब हमारा जो ऐसा रहता है, कोई पंप है, जो भी आप पंप आपकी डिजायर्ड वहां पे होगी, जितना हाइट होगा उसके अनुसार, और यह हमारा जिसके अंदर क्या है, फीड है, क्या है, फीड है। अब यह फीड हमारा ऊपर गया और मैंने क्या बोला, यह फीड हमारा Atomizer में, क्या बोला, Atomizer में जाता है, ठीक है। Construction & Working मैं साथ में लेके चल रहा हूं, हमारा फीड इस Atomizer पे जाता है, ठीक है। अब फीड तो चला गया, फीड को सुखाने के लिए, फीड को Drying करने के लिए हम मीडियम यूज करते हैं हॉट एयर का। किसका? हॉट एयर का। अब वो हॉट एयर, अब मान लीजिए हमारा, अब इसी हॉट एयर को हम इसी चैम्बर में देंगे और याद रहे यह एयर जो जाए वो साथ ही साथ जाना चाहिए, मतलब इस दोनों का एक प्रकार का सिमल्टेनियस होना चाहिए, समझ जैसे रिएक्शंस हमारे होते हैं। तो हमने क्या किया, यहां से फ्रेश एयर लिया और वह फ्रेश एयर कहां से लेते हैं, हम यहां पे लगा देंगे एफडी।
क्या लगा देंगे, एफडी। अपने आवश्यकता के अनुसार आप एफडी भी लगा सकते हैं, जैसी आपकी रिक्वायरमेंट होगी एफडी ब्लोअर आपकी जैसी जरूरत होगी। मैक्सिमम आपको एफडी देखने को मिलता है, ठीक है, ओके। फोर्स ड्राफ्ट आपका जिसे बोलते हैं। और ये एक प्रकार का फिल्टर लगा होता है, कहीं कहीं पे जाली भी लगा होता है। वह क्या करता है, केवल एयर को जाने देगा, कोई डस्ट पार्टिकल इसके अंदर ना जाए, वो यहाँ पे रोक देगा, ठीक है। तो ये आपके यहाँ से एयर जाएंगे और वह एयर एफडी के थ्रू होते हुए यहाँ पे एयर हीटर लगा होता है। कहीं कहीं याद रखिए हीटिंग मीडियम के लिए अलग अलग एप्लीकेशन यूज हो सकते हैं। कहीं पे सीधे फायरिंग लगाई जाती है, इसके अंदर यहाँ पे सीधे फायरिंग लगाई जाएगी, यहाँ पे आपका फायर लग रहा होगा, वह फायर का मीडियम एलपीजी हो सकता है, कोई गैस हो सकती है फ्लेमेबल जो यहाँ पे जलाई जा रही होगी, और उसके थ्रू इस एयर को गुजारा जाएगा ताकि एयर का टेम्परेचर क्या हो, ज़्यादा हो जाए। जो आपका एयर रूम टेम्परेचर है वो यहाँ पे ज़्यादा हो जाए। आई बात समझ, तभी तो यह एयर जब गर्म होगा और यह लिक्विड की मटेरियल आएगी तो इसके अंदर उस लिक्विड को क्या करेगी, Drying करेगी। आई बात समझ में। तो ये आपका अलग अलग एप्लीकेशन पे डिपेंड कर सकता है। हो सकता है, मैं बार बार बोल रहा हूँ, यहाँ पे आपका फायर लगा जा सकता है, या तो कोई ऐसा हीटिंग मीडियम यूज किया जाएगा कि केवल आपका एयर गर्म। मतलब आप एक बात कॉन्सेप्ट क्लियर समझो, क्योंकि हमारे यहाँ जो था वहाँ पे फायर लगाया जाता था, इसलिए मैं फायर की बातें भी यहाँ पे बोल रहा हूँ, लेकिन आप एप्लीकेशन समझो, कोई जरूरी नहीं कि फायर ही केवल लगाया जाए, वहाँ पे कोई भी हीटिंग मीडियम आप यूज कर लीजिए। हमारा पर्पज केवल ये है इस एयर को क्या करना, गर्म करना। आई बात समझ में? इस एयर को गर्म करने का पर्पज हमारा यहाँ पे है। अब वो आपके ऊपर डिपेंड करता है आपका हीटिंग मटेरियल कैसा है, ठीक है, ओके। अब यह होते हुए यहाँ पे ऑटोमाइजर में दोनों आ गया, और ऑटोमाइजर में जब आपका यहाँ से फीड और ये आपका एयर दोनों या चैम्बर में आते हैं, तो याद रहे कि अब यहाँ पे थोड़ी सी चीज़ और समझिएगा कि Spray Dryer की सबसे खूबसूरत बात ही क्या होती है कि ये विद इन सेकेंड में क्या होता है, विद इन सेकेंड में यानी तीन से लेके थर्टी सेकेंड के अंदर यह मटेरियल को क्या करता है, Drying करता है। समझ रहे हो कितनी जल्दी इसकी आपकी टेंडेंसी कर सकते हो, कितनी जल्दी स्पीड है इसकी इस किसी भी मटेरियल को Drying करने के लिए। इसलिए Spray Dryer को सबसे ज़्यादा प्रिफेयर किया जाता है। अगर बहुत कम समय में आपको ज़्यादा मटेरियल Drying करना हो तो आप मूव करोगे Spray Dryer की। लेकिन साथ ही साथ ये बात याद रखें कि Spray Dryer के सॉलिड मटेरियल को Drying करने के लिए नहीं बना है, या उस प्रकार के मटेरियल को Drying करने के लिए बना है जिसमें आपका कम से कम स्लरी फॉर्म में तो मटेरियल होना चाहिए। क्या हो, स्लरी फॉर्म में, तभी तो आप पंप के थ्रू इसके नंबर्स ऑफ होल्स जो ऑटोमाइजर मैं बनाया हूं वो जा, क्योंकि पाउडर जाएगा तो पाउडर उस ऑटोमाइजर में जाके फंस जाएगा, आपका नीचे नहीं गिर पाएगा। आई बात समझ में? इस बहुत सारी प्रॉब्लम आएगी। तो Spray Dryer की एक बार आप डिसएडवांटेज ही बोल सकते हो या Advantage कि यह केवल स्लरी प्रकार के मटेरियल, मतलब जिसमें मॉइस्चर ज़्यादा होगा, जाहिर सी बात है स्लरी है तो मतलब मॉइस्चर ज़्यादा है, तो उस प्रकार के मटेरियल को सुखाने के लिए Spray Dryer का यूज किया जाता है। हमारी बातें यहां तक आ चुकी थी चैम्बर तक। अब होता क्या है, चैम्बर में आया और इस चैम्बर में नाम तो आप समझ गए, मैं यहाँ लिख दे रहा हूँ, ये चैम्बर हो गया, ठीक है। अब इसके अंदर एक प्रकार का ऐसा ऐसा रोटेशन होता है, ठीक है, ऐसा ऐसा रोटेशन मतलब आपका ऐसे देखने को मिलेगा, और वह आपका नीचे गिरता है इस कोनिकल फॉर्म में। अब यहाँ पे हमारा लगा होता है रोटरी वाले, जितने सारे वाल हैं मैं यहाँ बनाया हूँ, ये कौन से वाल हैं, रोटरी वाल है। रोटरी वाल क्या होता है मैं पहले ही बताया हूँ, एक प्रकार का ऐसा वाल होता है कि केवल जैसे एक इसका पिछला हिस्सा घूमेगा तो अगला हिस्सा उस आके उस चीज़ को कवर कर देगा। मतलब यहाँ लगाने से ये फायदा होता है किसी भी प्रकार का एयर या वैक्यूम सिस्टम का ना बाहर जाएगा ना बाहर का अंदर आएगा, ठीक है। यह पूरी तरह से सिस्टम को लॉक किए रहता है, यह मेन पर्पज हमारा यहाँ पे होता है। तो होता क्या है, अगर हमारा मटेरियल यहाँ पे आ गया, जो हमारा वेटेड मटेरियल है, वेटेड मतलब यहाँ पे मैं वेट मतलब गीले मटेरियल की बात नहीं कर रहा हूँ, जो भारी मत मतलब जिस मटेरियल की ज़्यादा मात्रा में, मतलब चूंकि जाहिर सी बात है ये सॉलिड हो चुका रहेगा, अब यहाँ लिक्विड था, यहाँ पे एज ए पाउडर फॉर्म में गिरेगा, तो जो मटेरियल हमारा एज ए पाउडर फॉर्म में जिसकी मास ज़्यादा होगी वह क्या होगा, ग्रेविटेशनल फोर्स की वजह से नीचे गिरेगा। और यहाँ पे हम स्क्रू कन्वेयर लगा देते हैं, क्या, स्क्रू कन्वेयर, और वह स्क्रू कन्वेयर चलते हुए यहाँ पे जाएगा और इस चलते हुए सीधे साइलो में चला जाएगा। और कुछ मटेरियल ऐसे होंगे जो फाइन मटेरियल होंगे, जो अभी भी क्या है वैक्यूम, चूंकि हमने क्या लगा रखा है, आप समझिएगा सिस्टम को मैं थोड़ा आगे बढ़ा रहा हूं। हमने यहां लगा रखा है आईडी, यह आईडी क्या कर रहा है, यह आईडी क्या कर रहा है, पूरे सिस्टम में एक प्रकार का निगेटिव प्रेशर क्रिएट कर रहा है, और क्या कर रहा है, वो खींच रहा है, क्या कर रहा है, खींच रहा है। अब इसके आईडी और एफडी लगाने का पर्पज को समझिएगा। हुआ क्या, एफडी ने क्या किया भैया, एफडी ने यहाँ पे आपको फ्रेश एयर ला के दे दिया, और इस फ्रेश एयर को अब चूंकि यहीं पे फ्रेश एयर रह जाता तो हमारे एप्लीकेशन में क्या इंक्लूड किया गया, यहाँ पे आईडी लगा दिया गया, और यह आईडी क्या कर रहा है, सबसे पहला वैक्यूम आपका यहाँ बनाया, फिर यहाँ बनाया। अब कई कई जगह पे केवल आईडी सीधे आपका कहाँ पे रहेगा, बैग हाउस में लगा दिएगा, और वो डिपेंड करता है आप बैग हाउस में लगाते हो या आपका साइलो में लगाते हो या चैम्बर में लगाते हो, कहीं कहीं पे अलग सेवेंटी टीपीडी हाउस आएगा, अलग अलग एप्लीकेशन हो सकते हैं। लेकिन मेन पर्पज हमारा इसका यही रहता है कि इसके अंदर जो भी आपका एयर है, जो भी आप फ्रेश एयर है, उस चीज को खींच के लेके आना, और क्या करना है यहाँ पे एग्जॉस्ट, ये आपका एग्जॉस्ट कर देगा, मतलब बाहर एग्जॉस्ट एयर को क्या कर देगा, रिमूव कर देगा। बात क्लियर है। तो अब क्या हुआ, इस पूरे सिस्टम में आईडी ने यहाँ वैक्यूम क्रिएट किया, और इसमें भी आया, इस साइलो में भी आया, और इसमें और इस चीज को खींच रहा है, जिसकी वजह से क्या हुआ, अब चूंकि मटेरियल हमारा कन्वेइंग के आपका कन्वेयर के थ्रू, रोटरी वाल के थ्रू होते हुए साइलो में गया, और कुछ मटेरियल जो वैक्यूम के साथ यहाँ पे ट्रेल किया, तो यहाँ पे हमारा ये लगा रहता है बैग हाउस, जो मैंने सिंबल दिया वो किस चीज का है, बैग हाउस का सिंबल दिया। अब हम बैग हाउस क्यों लगाए, हम इसलिए बैग हाउस लगा रहे हैं क्योंकि आपका क्या होता है, ये ध्यान दीजिएगा, ये आपका फिगर कुछ ऐसा रहता है, मतलब ये ऐसे रहेगा, ठीक है, ऐसे कुछ रहेगा, ताकि जो भी मटेरियल आपके बैग हाउस में जाके चिपक जाए। और इस बैग हाउस में हम क्या करते हैं, पल्सिंग करते रहते हैं एयर की या नाइट्रोजन की। अगर आपका मटेरियल फ्लेमेबल है तो आप नाइट्रोजन करोगे, अगर नॉन फ्लेमेबल है तो एयर करोगे, ताकि जो भी मटेरियल कपड़े पे जाके चिपक रहे हैं वो क्या हो, पर्जिंग हो, और वो भी यहाँ पे देखिए क्या होंगे, नीचे आके गिर जाएंगे, और दोनों एक साथ, जैसे देख रहे हो ना आप, ये जुड़े हुए हैं।
यह जो प्लेटफॉर्म है जुड़ा हुआ है और ये सीधे ले जाके साइलो में डाल रहा है। आई बात समझ में? तो हम किस हद तक, यह लगाने का पर्पज क्या है कि जो मटेरियल हमारा यहाँ पे Drying नहीं हो पाया, कुछ ऐसे मटेरियल जो फाइन मटेरियल जो एयर के साथ वैक्यूम के साथ भाग रहे थे ऊपर, उसको भी हम बैग हाउस में जाके कवर करने की पूरी कोशिश कर रहे हैं, ठीक है। उसके बाद भी अगर यहाँ पे भी नहीं हुआ, अगर यहाँ पे भी नहीं हुआ तो हम देखिए क्या कर रहे हैं, इस रोटरी वाल के थ्रू यहाँ तो जा ही रहा है, हम एक एप्लीकेशन यहाँ पे भी डाल देते हैं, सीधे एक और अलग से बैग हाउस डाल देंगे, उसको 70 टीपीडी बैग हाउस बोल दे या अलग अलग नाम से भी जाने जाते हैं। मतलब जिस हद तक आपको प्योरिटी चाहिए उतने बैग हाउस आप जोड़ते चाहो, लेकिन याद रहे as a being chemical engineer आपको यह भी नोटिस करना है कि प्रोडक्ट से ज़्यादा कहीं कास्ट ना आपकी बैठ जाए। बात क्लियर है? ओके। और अब जाके इस बैग हाउस का, इस चैम्बर का, इस बैग हाउस का सारा मटेरियल जाके कहाँ होगा, साइलो में जाके गिरेगा। यह साइलो क्या है? यह साइलो एक प्रकार का होल्डिंग टैंक है, एक प्रकार का होल्डिंग टैंक है जो जाके सारे मटेरियल को यहाँ पे होल्ड करेगा। और फिर इसके नीचे भी हम क्या करते हैं, एक रोटरी वाला लगा देते हैं, ये आपका जो मोटर है, और यहाँ से हम अपना Drying मटेरियल निकाल लेते हैं। क्लियर है? एक बार और मैं ओवरऑल रिव्यू कर दूं कि यह हमारा फीड पंप है, इस फीड पंप के थ्रू ऑटोमाइजर में हमारा फीड जाता है, यहाँ से हमारा आईडी के थ्रू फ्रेश एयर आता है, और चूंकि बीच में हमने क्या किया है, बीच में हमने हीटिंग मीडियम जोड़ रखा है, मैंने लिखा ना एयर हीटर, ठीक है, या हीटिंग मीडियम यह लगा रहता है, जो कि हमारा जो फ्रेश एयर जो आपका रूम टेम्परेचर पे आ रहा था, अब वह रूम टेम्परेचर पे ना होकर यहाँ तक तो रूम टेम्परेचर पर था, यहाँ पे उसके टेम्परेचर बढ़ा दिया गया है, और वह अब जैसे ही ऑटोमाइजर में आया, ऑटोमाइजर मूव कर रहा है, और उस ऑटोमाइजर जैसे ही मटेरियल किया, उस मटेरियल को Drying किया, और वह Drying मटेरियल आपका रोटरी वाल के होते हुए सीधे, इसको बोलते हैं कन्वेइंग लाइन, क्या बोलते हैं, कन्वेइंग लाइन के होते हुए या सीधे साइलो में लेके चला गया। अभी भी कुछ ऐसे फाइन मटेरियल हैं जो हमारे कन्वे साइलो के नीचे से ना होकर सीधे, चूंकि वैक्यूम है तो वैक्यूम इसको ऊपर खींच के ले गया, तो उसको भी हम बैग हाउस में ट्रैप करने की कोशिश करते हैं, फंसाने की कोशिश करते हैं, और वहां पे हम एयर की पल्सेसिंग करते हैं। अगर नॉन फ्लेमेबल है तो एयर देंगे, फ्लेमेबल है तो नाइट्रोजन देंगे, और फिर उसको हम यहाँ से बैग हाउस से होते हुए फिर दोबारा नीचे रोटरी वाला लगाए और उसके थ्रू सीधे साइलो में भेज देते हैं। Construction and Working क्लियर है? कुछ ऐसा इक्विपमेंट है जो छूट गया हो? मुझे नहीं लगता कुछ छूटा है, ठीक है। अब आई बात, प्रिंसिपल हो गया, Construction and Working, अब बात कर लेते हैं एप्लीकेशंस के। कुछ एप्लीकेशन तो मैंने साथ में ही चर्चा कर दिया। एप्लीकेशन मतलब इसके यूज, इसके एप्लीकेशन मतलब कहां पे इसके प्रयोग किए जा रहे हैं। जैसे कि मैंने बताया कि Spray Dryer जो है ना, क्या है, ऐसे मटेरियल जिसमें मॉइस्चर ज्यादा होगा, स्लरी फॉर्म के मटेरियल को Drying करने के लिए Spray Dryer का यूज करते हैं। फिर दूसरा अगर एप्लीकेशन की बात करें, ऐसे मटेरियल जिसको हमको बहुत जल्दी Drying करना हो, क्या करना हो, बहुत जल्दी Drying करना हो, तो हम Spray Dryer का यूज करेंगे। आई बात समझ में?
मैक्सिमम इसका यूज कहाँ पे होता है? मैक्सिमम इसका यूज आपका जैसे कि कोई पेस्टिसाइड कंपनी हो, ठीक है, या फार्मा इंडस्ट्री हो, जहाँ पे मतलब स्लरी फॉर्म में आपको यूज करना, कोई प्रोडक्ट आपका बन रहा है, वहाँ पे आप Spray Dryer का यूज कर सकते हैं। अब बात करें एडवांटेज और डिसएडवांटेज की। एडवांटेज और डिसएडवांटेज का यूज करने से पहले हम कुछ और पैरामीटर देख लें। Spray Dryer में कौन-कौन से ऐसे पैरामीटर होते हैं जिसे हमें ध्यान देना होता है। जैसे सबसे पहले हमें यह ध्यान देना होगा इस चैम्बर के अंदर हमारा वैक्यूम कितना आ रहा है। चूंकि आपने एफ डी I D लगाया है तो यह I D, चूंकि यहाँ वैक्यूम ज़्यादा होगा इनिशियल स्टेज पे, फिर सेकेंड है उसमें बैग हाउस होगा, अगर इसके बीच कोई और बैग हाउस लगा है तो वहाँ पे वैक्यूम देखेंगे, फिर उसके बाद चैम्बर में देखेंगे। तो आपका इनलेट का बैग हाउस का क्या देखना है, वैक्यूम देखता रहना है। और सारे बैग हाउस में अगर यह चैम्बर तो चैम्बर का, बाकी अगर डिफरेंट टाइप के आपके अलग-अलग बैग हाउस लगे हैं तो उसमें वैक्यूम देखना है। साथ ही साथ आपको ये भी देखना है कि इस बैग हाउस में टेम्परेचर का पैरामीटर बराबर है कि नहीं बराबर है। उसके बाद चैम्बर के अंदर भी टेम्परेचर देखना है और आउटलेट पे भी टेम्परेचर देखना है, मतलब इनलेट टेम्परेचर, आउटलेट टेम्परेचर और कहीं ना कहीं आपको प्रेशर की भी भूमिका देखने को मिल रही है। तो ये पैरामीटर है किसके, Spray Dryer के। ये चीजें आपको ध्यान देते रहनी है। अब अगर ये रहा आपका Spray Dryer के कुछ ऐसे पॉइंट जो आपको नोटिस करने हैं। अब बात करें हम एडवांटेज और डिसएडवांटेज की, तो एडवांटेज की पहले चर्चा कर लें। क्योंकि अब ये देख रहे हैं कि सारे सिस्टम में कहीं भी आपको ऐसा नहीं लग रहा है कि मैन पावर जाके उस मटेरियल को Drying करने की कोशिश कर रहा है, क्योंकि यहाँ पे हमने पंप लगाया तो सारे हमारे काम इक्विपमेंट के थ्रू हो रहे हैं, तो इसमें लेबर कास्ट आपका नहीं लगेगा। सबसे बड़ा फायदा, हमारा कास्ट बचा। ओके, दूसरा, बहुत विद इन सेकेंड में, मैंने लिखा थ्री टू थर्टी सेकेंड में आपका इसका यूज हो जाता है, मटेरियल को Drying कर देते हैं। यह दूसरा फायदा। तीसरे फायदे की बात करें तो इसका जो कैपेसिटी है, मतलब पर आवर इसको Drying करने की जो इसकी कैपेसिटी है वह कितनी है, वह 5000 तक की है। 5000 केजी पर आवर तक की इसकी कैपेसिटी है मटेरियल को Drying करने की। अब ये याद रहे, या मैं 5000 बोल रहा हूँ या मैं आइडियल बातें बोल रहा हूँ, इससे भी ज़्यादा भी आप कर सकते हैं अगर आपका एरिया ज़्यादा है, बैग हाउस का एरिया ज़्यादा है, कैपेसिटी इसका ज़्यादा है, मतलब इसकी साइज बहुत ज़्यादा है, तो आपकी कैपेसिटी भी बढ़ेगी नो डाउट। लेकिन मैं बात लेके चल रहा हूँ एक आइडियल की, Spray Dryer की। क्लियर है? ठीक है, तो ये इसकी एडवांटेज है, ठीक है, ओके। अब इसमें अब, अब मैं बात करूं डिसएडवांटेज की, इसकी डिसएडवांटेज क्या है। डिसएडवांटेज का यह है कि चूंकि आपको फिगर में इतना छोटा दिख रहा है, लेकिन महोदय ये इतना छोटा नहीं है जितना इस फिगर में दिख रहा है, तो इसके लिए एरिया ज़्यादा चाहिए, लार्ज एरिया की जरूरत है। क्लियर है? ठीक है। दूसरा क्या है, अगर डिसएडवांटेज की बात करें, इसको इतना चलाना आसान नहीं जितना आसान मैं आपको बता रहा हूं, ठीक है, ओके। तीसरी बात, थोड़ा ये कॉम्प्लिकेटेड है क्योंकि लार्ज एरिया है और ज़्यादा कंस्ट्रक्शन है तो पैसे भी ज़्यादा लगे होंगे, आई बात, कॉस्ट भी ज़्यादा लगा होगा। तो ये है आपका क्या है, Principle, construction, application and advantage and disadvantage. चलिए मैं देख लेता हूँ, कुछ ऐसे तो एडवांटेज डिसएडवांटेज नहीं है जो मैं छोड़ दिया हूँ, जो मैं Notes आपको बनाया हूँ, एक बार बोल रहा हूँ, जरा सुन लीजिएगा। एडवांटेज में मैंने बताया रैपिड Drying प्रोसेस, ये मैंने आपको बताया ही। Material can be directly dry into powder, ये भी बताया आपको। नो लेबर कॉस्ट, ये भी मैंने बताया एडवांटेज में। लार्ज प्रोडक्शन कैपेसिटी, ये भी बताया आपको। Suitable for the Drying of sterile product, sterile product के लिए भी ये बहुत ज़्यादा उपयोगी होता है। यह चीज़ें मुझसे छूट रही थी, इसलिए मैं Notes बना लेता हूँ। फिर लिखा मैंने Drying completes within 3 to 30 second, ये भी चीज़ें मैं आपको बता दिया हूँ। अब डिसएडवांटेज की बात करूं, इक्विपमेंट इज कॉम्प्लेक्स, ये मैंने आपको बताया। रिक्वायर्ड लार्ज एरिया, ये भी मैंने आपको बताया। फिर मैंने ये भी लिखा रिक्वायर्स ए लार्ज इन्वेस्टमेंट, मतलब इन्वेस्टमेंट ज़्यादा करना पड़ेगा, मतलब कहीं ना कहीं पैसे भी इसमें ज़्यादा लगेंगे, ये भी मैंने आपको बताया। एक चीज़ मैं जो नहीं बताया था वो चीज़ इसमें लिखा है, thermal efficiency is not high and the heat capacity is large, मतलब इसमें थर्मल एफिशिएंसी कम होती है, इसलिए इसमें हीट का जो कंजप्शन होता है वो बहुत ज़्यादा होता है, मतलब जो हीटिंग मीडिया यूज किया जाएगा वह ज़्यादा लगेगा, ठीक है। ये चीज़ें हमसे छूटा था। और equipment is not easy to operate, ठीक है, ये चीज़ें हैं। और ये चीज़ें जो छूटी थी इसलिए मैं Notes बना लेता हूं ताकि कुछ चीज़ें छूट ना जाए, हालांकि ये चीज़ें आपको Notes में भी मिलेगी, ठीक है। तो ये था आपका principle, construction and working, application and advantage and disadvantage of spray dryer. मैं उम्मीद करता हूं Spray Dryer से जो भी आपके डाउट होंगे वो क्लियर हुए होंगे। फिर भी अगर आपको Spray Dryer से कुछ चीज़ें छूटी हो तो आप कमेंट बॉक्स का सहारा लीजिए, उसके पहले आपको Notes मिलेंगे, उस Notes में आप देख सकते हैं। Thank you friends watching my this video.